Mobicare Solutions, आपका अपना चैनल। जैसे कि दोस्तों, ये हमारा Online Course का डेमो वीडियो है, सेकंड वीडियो। इससे पहले भी हमने एक डेमो वीडियो डाला था और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi9 power के हैंडसेट के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा डेड हो जाता है और इसमें जो Power ic लगी है 4250 और यहाँ पे 8 बक कॉइलें आपको देखने मिलेगी। तो आज हम इसी के बारे में समझेंगे कि यहाँ पे क्या-क्या वोल्टेजेस बनते हैं और क्या-क्या आपको चेक करना है। हालांकि ये एक डेमो वीडियो है, फ्री क्लास है। अगर अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करके नीचे कमेंट कर देना, क्योंकि Online क्लास अभी ले रहे हैं आपको mobileguruferozsir. जी हाँ फ्रेंड्स, 20 सितंबर से हमारा नया बैच स्टार्ट होने वाला है, जिसमें ओनली 10 Students को ही हम लेंगे, जिसका फीस 25,000 है। बट अभी इस मंथ फेस्टिव सीजन है और टीचर्स डे भी था, उसी के हिसाब से अभी ऑफर दिया गया है। ओनली 14999 फीस रखी गई है। डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, व्हाट्सअप करके कॉल करके आप अपना सीट बुक करा सकते हैं। दोस्तों हार्डवेयर सोल्यूशन मिलेगा, इसमें आपको स्कीमेटिक के थ्रू सारी लाइनों की जानकारी मिलेगी, fault finding मिलेगा, ये सारा कोर्स के अंदर आपको सीखने मिलेगा। और भी बहुत कुछ टॉपिक्स है जो आपको व्हाट्सएप पे हम हमारा पीडीएफ फाइल भेज देंगे। स्पेशली, स्पेशली dead mobile के बारे में बताएंगे, fault finding कैसे करनी है और स्पेशली नेटवर्क 4G और 5G में क्या-क्या चीज़ें आपको चेक करना है। Radio off हो जाता है या Radio ऑन हो जाता है, No Service हो जाता है या इमरजेंसी कॉल आ जाता है, सारा चीज़ step by step हम चेक करेंगे। तो इसमें आपको प्रॉपर नॉलेजेबल वीडियो रहेगा। उसके अंदर आपको मारो नको देखो संगर आती मालूम। तो ये कोर्स में आपको काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। यहाँ पे कंटेंट लिखा है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। DSO की स्पेशली लाइव क्लास रहेगी, कैसे सारी चीज़ें चेक करनी, आईटीसी हो, एसपीएमआई हो, टच हो, ऑडियो सिग्नल हो, रिंगर हो, मोसी मीसो लाइन हो गई, फिंगरप्रिंट हो गई आपकी, या फिर स्लीप क्लॉक, बेसबैंड क्लॉक, सारी चीज़, मीपी लाइन, सारा कुछ चेक करके बताएंगे आपको। 10 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है फ्रेंड्स और मोर देन 1000 से ज़्यादा Students पढ़कर जा चुके हैं। और 6 मंथ आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन मिलेगा, जिसके अंदर हमारे लाइव वीडियोस रहेंगे। उसमें आपको जो भी टॉपिक में प्रॉब्लम है जाकर के आप बहुत इजीली देख सकते हैं। और अभी जो रहने वाली है लाइव क्लास है 10 दिन की, एक्स्ट्रा क्लासेस है ये feroz sir के साथ। और व्हाट्सअप सपोर्ट मिलेगा आपको, कुछ प्रॉब्लम है, काम कर रहे हो, मुश्किल आ रही है तो फॉलो कर सकते हैं हमारे चैनल को, सब्सक्राइब कर लीजिए यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज को।
चलिए देर ना करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो जैसे कि आपने देखा, ये हमारा मदरबोर्ड का पीसीबी। और सबसे पहले फ्रेंड्स आपको बता दूं, यहाँ पर देख सकते हैं ये POWER BOOT SEQUENCE हमने बनाया है। ये आपको गूगल वगैरह पे कहीं पे भी नहीं मिलेगा। ये हर मोबाइल का आप निकाल सकते हैं, बना सकते हैं बहुत इजीली, 10 से 15 मिनट में आप बना सकते हैं, मैं आपको सिखा दूंगा। तो Redmi9 power boot sequence, power boot sequence है ये, और mobileguruferozsir की तरफ से आपको ये छोटा सा एक गिफ्ट समझ लीजिए। तो 9 पावर आपके पास अगर से आता है और डेड कंडीशन में है तो आपको step by step क्या-क्या चीज़ें चेक करनी है मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ। आगे चलूँ, सबसे पहले बैटरी कनेक्टर पर Shorting चेक कर लीजिए रिवर्स और फॉरवर्ड बायस में। सेकेंड स्टेप में आप यहाँ पे वीपीएच जो हमारी वोल्टेज बनती है, यहाँ पे कैपेसिटर्स होते हैं पावर आईसी के पास में, और इन दो कैप पे अगर से आपको Shorting नहीं मिल रही है तो आपका हैंडसेट में ठीक है। रिवर्स और फॉरवर्ड बायस में जीआर चेक करना है। बैटरी कनेक्टर पे जो देखेंगे आप रिवर्स में तीन, अ, ढाई सौ से छः सौ, सात सौ के आसपास, और फॉरवर्ड में कुछ नहीं आना चाहिए वैल्यू, या फिर हज़ार के ऊपर आना चाहिए। ऐसा ही सेकंड वीपीएच में चेक करेंगे तो वीपीएच में भी ढाई सौ के आसपास, तीन सौ के आसपास आपको जीआर मिलने चाहिए, और रिवर्स में कुछ नहीं आना चाहिए, या फिर हज़ार के ऊपर भी वैल्यू मिलती है तो भी ओके है। ये कूल टेस्टिंग में हम देखते हैं। अगर, अगर वही चीज़ अगर हम हॉट टेस्टिंग में देखेंगे चार्जर लगा करके, तो यहाँ पे आपको 3.6 से 4 वोल्ट मिलने चाहिए। तो ये लाइन हमारी ओके हो गई, यानी हमारा डीसी टू डीसी से जो वीपीएच बनना था वो ओके हो गया। उसके बाद फ्रेंड्स इस आईसी में फॉल्ट एन और सिस्टम ओके दोनों डीसी टू डीसी से आते हैं, वो भी आपको चेक करनी है। मैं जो कि लाइव online class में बताता हूँ सारा चीज। इसके अलावा सीपीयू से SPMI clock data, system power management interface, वो भी दो लाइनें आपको चेक करनी है, ठीक है। अगर आपको प्रॉपर नॉलेज नहीं है तो आप online course ज्वाइन कर सकते हैं हमारा। तो चलिए कोई बात नहीं, अगर आपको सारी नॉलेज नहीं है तो यहाँ पे जो दिया गया इतनी चीजें चेक कर लीजिए, आपका हैंडसेट ऐसे भी ओके हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले वोल्टेज की बात करूं फ्रेंड्स, तो ये सारे जो ब्लू कलर के आप देख रहे हैं ये सारे बक सप्लाई है, सारे सीपीयू के लिए होते हैं, ये बनने चाहिए। जैसे कि APC application processor, S1 S2 दो स्विचिंग सप्लाई है, दोनों भी यहाँ पे बनने चाहिए। 0.8 के आसपास इन दोनों कॉइल के पास आपको वोल्टेज मिलेगा। अगर कॉइल के पास आपको चेक करने नहीं आ रहा है तो पास में कैपेसिटर्स मिलेंगे इसके साथ कनेक्टेड, तो वहां पे आप जा करके बिटमैप से देख करके उन कैपेसिटर पे वोल्टेज चेक कर सकते हैं। 0.8 वोल्टेज बनने चाहिए, सीपीयू के लिए होते हैं, प्रोसेसिंग के लिए। एस वन और एस टू दो कॉइल लगाए गए क्योंकि हाई एम्पियर की सप्लाई चाहिए, ज्यादा लोड सीपीयू पे पड़ता है, इसीलिए दो स-, दो कॉइल, दो पावर कॉइल यहाँ पे यूज की जा रही है। एक साइड में इसकी स्विचिंग होगी, यहाँ पे एल एक्स लिखा होगा आपको। जितनी भी फ्रेंड जहां भी आपको बक कॉइल या बूस्ट कॉइल देखने मिलेगी 110% वहां पे वन साइड स्विचिंग होगी जो आईसी के साइड लगा होगा, और दूसरी साइड आपको यहाँ पे वोल्टेज मिलेगा। तो एपीसी का वोल्टेज आपको चेक करने हैं और बहुत सारे वोल्टेजेस कौन से कब आते हैं, कुछ आएंगे कुछ नहीं आएंगे, कौन से इंपॉर्टेंट है ऑन करने के लिए, ये सारा चीज मैं लाइव क्लास में बताता हूँ। Buck supply, LDO supply, megahertz, kilohertz, ये सारी चीज चेक करनी होती है आपको। चलिए दूसरा सप्लाई आपको ये चेक करनी है वीडीडीसीएक्स। वीडीडीसीएक्स में दो कॉइल है, एस थ्री और एस फोर, मतलब एस थ्री ये वाला कॉइल है, एस फोर ये वाला कॉइल है। इसमें एक सप्लाई है कोर एंड ग्राफिक्स के लिए और एक सप्लाई है मॉडेम के लिए। तो मॉडेम का जो सप्लाई होता है फ्रेंड्स, आप जानते हैं Qualcomm चिपसेट में सिम लगाने के बाद ये सप्लाई बनती है। तो ये वीडीडीसीएक्स हमारा, ये भी आपका शॉर्ट नहीं होना चाहिए, कुल टेस्टिंग में चेक कर लीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट बता दूं आपको वीडीडीएमएक्स मेमोरी की supply S five switching supply five से ये बन रही है फ्रेंड्स, जो कि 0.8 आपका वोल्टेज होना चाहिए यहाँ पर, ये वोल्टेज भी बनने चाहिए आपके। इसके अलावा एक और वोल्टेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि LPDDR, जो कि रैम के लिए होती है, 1.1 का वोल्टेज जो कि S8 से बनाया गया है। बेसिकली दूसरे हैंडसेट में ये वोल्टेज आपका LDO सप्लाई से बनाया जाता है, बट यहाँ पर स्विचिंग सप्लाई से बनाई गई है क्योंकि हाई एम्पियर की सप्लाई है। सीपीयू और रैम में दोनों में जाती है। ये 1.1 वोल्ट का 1.1 वोल्टेज आपको यहाँ पे देखने मिलेगा जो कि सीपीयू और रैम में जाता है। तो ये वाला सप्लाई एक साइड ये पावर आईसी के साथ कनेक्ट होगा और दूसरा साइड ये सीपीयू और एमएमसी के साथ कनेक्ट होता है। 1 वोल्ट की सप्लाई होती है, 1.1 वोल्ट की, जो कि रैम की सेक्शन के लिए होती है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे दो एलडीओ सप्लाई बनाए गए हैं, एक है वीरेग एस सेवन टू पॉइंट जीरो वोल्ट और एक है वीरेग एस सिक्स वन पॉइंट थ्री वोल्ट। वन पॉइंट थ्री जो होता है ये लोअर एलडीओ होता है और 2.0 जो होता है ये हायर एलडीओ या मीडियम एलडीओ इसे कहते हैं। तो ये दोनों बनने के बाद वापस से रिवर्स पावर आईसी में जाते हैं ताकि ये हमारा बक सेक्शन है। इसके बाद जो नेक्स्ट सेक्शन रहेगा वो एलडीओ सेक्शन के लिए इनपुट सप्लाई होती है। तो जैसे आप जानते हैं एलडीओ सप्लाई के लिए इनपुट सप्लाई हमारी वीपीएच या बीओबी सप्लाई या लोअर एलडीओ और हायर एलडीओ, ये वाले हमारे एलडीओ सप्लाई के इनपुट सप्लाई होते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको जो इससे एलडीओ सेक्शन से जो मेन इंपॉर्टेंट वोल्टेज होता है एल नाइन ए वन पॉइंट एट, जो कि काफी सारे सेक्शंस में जाता है, उसको आपको इन दोनों कैपेसिटर पे चेक करना है। जैसे आप चार्जर लगाएंगे तो ये वाला वोल्टेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। 1.8 वोल्टेज मिलना चाहिए, 1.3 भी मिलना चाहिए, 2.0 भी मिलना चाहिए ये सारे मिलेंगे तभी आपका एलडीओ सेक्शन एक्टिवेट होगा। इसके बाद फ्रेंड्स अगर बात करें सिग्नल्स की तो यहाँ पे आपको सबसे पहले एक बेसबैंड क्लॉक जिसे हम कहते हैं 38.4 मेगाहर्ट्ज, क्योंकि यहाँ पे लगा होता है आपका एक्सो क्रिस्टल जो हो गया 38.4 मेगाहर्ट्ज का है। Qualcomm में 19.2 मेगाहर्ट्ज, MTK और Zinox में 26 मेगाहर्ट्ज का देखने मिलेगा। अभी Qualcomm में 38.4 और इससे भी लेटेस्ट आ चुका है 76.8। तो अलग अलग क्रिस्टल्स मिलते रहेंगे आपको। तो ये बीबी क्लॉक बहुत जरूरी है, सीपीयू के लिए क्लॉक सप्लाई जाना बहुत जरूरी है। इसके अलावा आरटीसी हमारी जो सप्लाई होती है स्लीप क्लॉक जो कि 32 किलोहर्ट्ज की होती है, तो ये भी इसके जरूरी है, सीपीयू को जाना चाहिए। तो ये यहाँ पे दो रजिस्टर है जीरो ओम्स के, तो पहला वाला जो रजिस्टर है बीच वाला, यहाँ पे आपको थर्टी ये बीबी क्लॉक चेक करना है, दूसरे में आपको स्लीप क्लॉक चेक करना है। ये तो हो गया फ्रेंड्स आपका वोल्टेज सेक्शन। और इसके बाद में लास्ट में एक दो वोल्टेजेस और चेक करने हैं आपको। एक Power IC जब सारा का सारा वोल्टेज बना लेती है तो वो सीपीयू को एसडीएम रीसेट एन के नाम से 1.8 का सिग्नल भेजेगी, जो कि इस वाले रजिस्टर पे आपको चेक करना है। यहाँ पे साइड में जो टेस्ट पॉइंट दिख रहा है, तो जब सारा वोल्टेजेस पावर के सही होते हैं सीपीयू एक्सेप्ट कर लेता है, और सीपीयू जब सही लगा होता है तो यहाँ से इस टेस्ट पॉइंट के थ्रू Power IC को ये वोल्टेज देगा, एक सिग्नल देगा S D M P S hold का। इसके बाद Power IC के ये 1.8 का वोल्टेज Power IC को मिलता है। तो Power IC के जो सारे ये वोल्टेजेस थे सारे स्टेबल हो जाते हैं, फ्लक्चुएशन नहीं रहेंगे। तो 1.8 सीपीयू से आना चाहिए फ्रेंड्स, तो ये सीपीयू से 1.8 आ जाता है तो सभी हमारा सारा कुछ सेक्शन सही हो जाता है। और यहाँ पे पीएमआई 632 लगी है जो कि इसकी चार्जिंग आईसी है, यहाँ पे वीपीएच कॉइल लगा है, तो ये भी आपको चेक करना है। 3.6 का वोल्टेज आपको देखना है। तो फ्रेंड्स ये एक छोटा सा रिव्यू आपको देने की कोशिश की है सोल्यूशन। इसमें देखिए फ्रेंड्स ये जो हमारे इनपुट सप्लाई है और ये सारे वोल्टेज एलडीओ सप्लाई बनेंगे, 24 एलडीओ ईएमएमसी के लिए, रैम के लिए, मेमोरी के लिए और आपका एसडीआर के लिए, सिम के लिए, वाईफाई के लिए, यूएसबी के लिए, जितने भी सेक्शंस होते हैं सारे के सारे यहाँ पे आपको वोल्टेजेस बनेंगे। ये हमारे एलडीओ सप्लाई है जो कि इतने इतने एम्पियर से काम करते हैं, 600 मिली एम्पियर, 300 मिली एम्पियर, ये एल एल वन से लेके एल ट्वेंटी फोर, इसको लीनियर सप्लाई कहते हैं, वोल्टेज रेगुलेटेड सप्लाई। बैटरी में आपके कितना भी वोल्टेज हो ये सप्लाई में कम ज़्यादा नहीं होगा। बैटरी आपकी 2.6 भी है, 2.7 भी है, 3.5 भी है, लेकिन ये वोल्टेजेस यहाँ पर ऐसे ही रहेंगे। इसको हम लीनियर सप्लाई कहते हैं। इसमें जो चार्जिंग ऐसी Power IC लगी है P M four two five zero लगी है फ्रेंड्स, और जो चार्जिंग आईसी लगी है DC to DC P M I छः सौ बत्तीस लगी है, और जो सीपीयू लगा है इसमें S M six one one five, ये Qualcomm चिपसेट है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा, और हमारा कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो जल्दी से कॉल करिए, अपनी सीट बुक करा बुक करा लीजिए। तो आपके कोच और ट्रेनर रहेंगे feroz sir, और डिस्प्ले पे नंबर दिया गया है, कांटेक्ट करके हमसे डिटेल ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और अपना प्यारा सा कमेंट ज़रूर दें। और यूट्यूब पर जाकर हमारे काफ़ी सारे वीडियो से सॉल्यूशंस के Mobicare Solution चैनल पे देखते रहिए। चलिए ऐसे ही अपना प्यार देते रहिए। मिलता हूं मैं आपसे Online Course 20 तारीख के दिन। Thank you very much friends.